गुड मॉनिंग फ्रेंट्स वेलकम तू जैगुरू कोचिंग सेंटर वंस अगेन आयम है तो डिस्कस तेन मोर वन वर्ड सब्स्टिशुशन देन लेट अस ताट वन वाई-वन तेन वर्ड वन वर्ड सब्स्टिशुशन अलॉंग विद दाट ओल फोर अप्संस मैं सभी चा अपना अटेंशन हाइल कर लिजिए लिस्ट ऑफ हेडिंग्स ऑफ दा बिजनस टूबी ट्रांजक्टेड अटर मीटिंग मतलब कोई मेटिंग होता है तो उसमें क्या क्या डिसकस करने के लिए जो हेडिंग वनता है उसको क्या बोलते हैं अजेंडा हिंदी में कारे सुची फर्स्ट ऑप्शन देख लिजिए स्य ड्यूल होमेनी सेडू अट इर इन्टिंडीयन कंस्ट्टित्यूशन तो कहेंगें 12 सेडूल आपका क्या स्युडियूल यह स्कूल का स्युडियूल क्या लिए चार बजसे लिए पार्स वाज तक स्युडियूल समझ में आरा है थी केस का प्रोशीडिंस होता है कार्जवाही होता है ओके डी ऑप्षन लीजिए एक शर्प्ट यहाँ पर मैं फट्नस ये इसंवी लिग दिया हूं एक सार्प्ट जिसेंटर्वी होता है एक इंटर्वी पूरा लॉंग इंटर्वी होता है और पैसेज वगरह जो पेपर यहां पर साथ में है यह सच अ लिट्रेरी ओके लिट्रेरी में साहित मुजिकल कंपोजीशन और डॉक्मेंट्स और फिल्म उसका कुछ अंस लेकर कहीं पर प्रकासित किया जाता है लिखा जाता है दाइट इज कॉल्ड एक्सर्प्ट का सिनोनिम क्या हो जाएगा इक्स्ट्र है उसको निकालके प्रकासित करना धाट इज कॉल्ड एक्सर्प्ट अब प्रोसेस इन्वाल्विंग टू मच ऑफिसियल फॉर्मलिटी मतलब बहुत ज्यादा ऑफिसियल नियम कानून रहता है तो उसको हम क्या बोलते हैं रेट टैपिजम अंसर देख लिए रेट इज स्वावरिटिजम अंसर टू रिलेटिपस फेवर दिया जाता है जाता है जात इज कॉल्ड निपोचिजम ओके बी ओप्षन देख लिजे डिप्लो मैसी डिप्लो मैसी एसकील इन डिलिंग बिद पीपल एक ऐसा स्कील होना जो पीपल के साथ डिल करना और बात करना ज इंटरनेशनल रिलेशन भी दूसरे कंट्री के साथ जो रिलेशन आर्ट होता है बातचित करने का देट इज ऑल्सो कॉल्ड डिप्लो मैसी इन हिंदी कुट नितिक भी देशों के बीच राजनितिक समंध को भी काते हैं दा एविलिटी तो डिल वीद अधर्स इन टची अब मुझे आप ऐसा आप बोलें जिसे में के मैं आफेंड हो गया मतलब मुझे बूरा लगा तैट इज कॉल्ड ऑफेंड ओके नेक्ट ऑप्सन डी देख लीजे ब्यूरो क्रेसी जिसमें नौकर साही दफ्थर साही क्रेसी मिस रूल होता है सासन ब्यूरो मिस जिसमें होता है वह ऐसा जो उसके द्वारा सासन चलता है ऑफिसियल सर्वेंट के द्वारा देज कॉल्ड ब्यूरो क्रेसी नौकर साह दफ्थर साही अब person who brings an action at law मतलग कोई action लाता है कोट में किसी के खिलाफ तो उस आदमी को क्या बोलते है plaintiff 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 का सिननिम complainant complainant जो करता है plaintiff ओके plaintiff next b option दिखे लिटिगेंट plaintiff और लिटिगेंट दोनों एक दूसरे का सिननिम है लेकिन difference क्या है suppose that आप कुछ गलत काम किये मैं आप पर case किया तो plaintiff मैं हुआ लेकिन litigant आप हुए और मैं भी litigant हुआ मतलब किसी case में जो involved रहता है न उसको बोलते हैं litigant लेकिन plaintiff में difference है कि मैं आप पर case किया हूँ तो मैं plaintiff हुआ लेकिन आप पर मैं जो आरौप लगाया हूँ plaintiff हुए ओके difference समझ में आ गया होगा plaintiff है litigant में litigant जो case में involved रहता है चाहे आपर case किये चाहे हम किये तो हम भी litigant हुए और आप भी लेकिन प्लेंटिफ मैं केवाल हुगा क्योंकि मैं आप पर केस किया हूं ठीक है नेक्स्ट डेपोनेंट डेपोनेंट मीज वन वन वो गिप्स टेस्टिमोनी बाई ऐफिडेविट और डिपोजीशन डिपोजीशन के दौरा मतलब साने हाजिर होके जो गवाह देता है से समझ लीजिए डिफेंडेंट जो आपने आपको बचाओ करता है इस गॉल्ड डिफेंडेंट ओके तो यहां पर अंसर हो गया है ए ओके दसाट रिमेनिंग एंड ओफ ए सिग्रेट सिग्रेट का जो अपसे बच जाता है उसो क्या बोलते हैं अस्टब अंसर बी क्या होगिया अस्टब ने फर्स्ट अप्षन देख लिजिए स्टंप क्रिकेट में स्टंप होता है तीन ना स्टंप रहता है दैट इज कॉल्ल स्टंप अंद लखड़ी का टुकड़ा भी कर सकते हैं ओके थर्ड ओप्षन देख लिजिए सी रैग रैग अपीस एक हैं आट का रख अट का इस्टो कीर ट्रहा जाता है तहसको क्या बोलते हैं अच यह होते हैं जहां रखा जाता है आइश alignment इस फालेश को बोलते हैं और नहीं है। आर्चिप नहीं होता है इसका प्रणाशेशन आर्काइव ओके नेक्स्ट देखे फर्स्ट आप्शन कॉफर मतलब जहां पर वी एस्टोर वाल्यूएवल थिंग्स के जहां पर रखते हैं उसको बोलते हैं कॉफर कॉफर मतलब यहां पर दख लिए तीजोरी खाने का संदुक उसको बोलते हैं कॉफर ओके पैंट्री रेल्वे में पैंट्री होता है जिस भी रेल्वे में पैंट्री अगर नहीं होता है तो हम लोग को नहीं मिलता है खाने के लिए कुछ भी दाट इज कॉल्ड पैंट्री ओ तहराक र shorter बिसकें हम भी blir अ पर लेकिन यह Aa अधत वयुआ दिशा हो लेकिन देजी सको ऑर्काईव और काईव जो आपं ऑप पॉस्ट बिदाओट रिूम्न रीमिन रइलेचंस जैसे में इम्यून्रेशन का हिंदी मजदूरी मेहनाताना उसमें कुछ ना मिले वैसे पोस्ट को क्या बोलते हैं ऑन्रेरी जो अपने मन से भी कोई ड्यूटी जैसे में बड़े-बड़े खिलाड़ी होगरा कि कुछ पद दे दिया जाता है लेकिन वो काम तो करता नहीं है उसके लिए पैसे भी नहीं लेता है ऐसी अब आइतनिक जो करते है तो ऐसे पोस्ट को बोलते हैं ओन्रेरी ओके नेक्स्ट देख लीजे वलंटरी वलंटरी डन बिद आउट सवरे ड़न विद वन्स ओन फ्रीविल मतला अपनी इच्छा से जो कहां होता है करता है उसको बोलते हैं वलं मतला अपना मन से, ठीक है, देखलीजिए, sign cure, B option देखलीजिए, sign cure, an office that involves minimal duties, minimal duties रहता है, बहुत कम duties, लेकिन high पे रहता है, उसनों पैसा जादा मिलता है, ठीक है, वैसे duty को क्या बोलते है, sign cure, sign cure, okay, involuntary, just opposite involuntary का, involuntary, okay, some functions are involuntarily performed, such as breathing, digestion, heart beating, ये सब अपने आप होते रहता ह इस पे आपके इछा नहीं चलता है, ठीक है, that is called involuntary, यहाँ पर answer कौन सा हो गया, unrary, option C, large scale departure of people, मतलब कहीं से, ज्यादा departure चला जाता है, कहीं से people एक जगा से, तो उसको बोलते हैं, exodus, exodus, one by one option देख लेते हैं, migration, migrate to move from one region to another region, मतलब एक region से दुसरे region में जाने को बोलते हैं, migration, but isn't necessarily permanent, permanent के लिए नहीं जाता है, that is called migration, मतलब एक जगा से दुसरे जगा हो ना, that is called migration, emigration, emigration मतलब होता है, to move out once original country or homeland to live in another country, मतलब एक country से दुसरे country में रहने के लिए अगर move कर जाते हैं, that is called emigration, याद करने का तरीका हैं, देख लीजे, e से export होता है, export दुसरे country को करते हैं, तो इसे याद रखिए कि दुसरे country में जाके बसते हैं, that is called emigration, okay, immigration, im से import होता है, immigration, to come into another country, to live permanently, to come into another country, आने का, ये उपर वाले क्या था, जाने का, ये आने का, जो आके बसता है हमारे country में, तो उसको बोलते है, emigration, okay, clear, इसमें confusion नहीं होना चाहिए, immigration, emigration और immigration में, ठीक है, ये जाकर बसते हैं, immigration में, और ये आकर हमारे country में बसता है, उसको बोलते है, immigration, okay, lottery in which an article is assigned by a lot to one of those buying tickets, इसका हिंदी हुआ, जिसमें ticket खरिदने वाले, lottery, जिसमें ticket खरिदने वाले में से किसी एक को लेक सौपा जाता है, मतलब कोई बसतो सौपा जाता है, उसको बोलते है, raffle, उसको क्या बोलते है, raffle, मतलब lottery द्वारा बेचना, इसको भी raffle करते है, lottery द्वारा माल की बिक्री, ये सब क्या होता है, raffle होता है, auction अब जानते है, निलामी करना, जो जितना ज़्यादा पैसा देगा, बोलेगा 3,00 कोई बोल दिया 4 लाग, फिर बोल लग 5 लाग, ये प्रोसेस को क्या बोलते हैं, auction, उखे, और रैफल में क्या होता है, लोट्री द्वारा कुछ बेचा जाता है, या खरीदा जाता है, ठीक है, that is called रैफल, to send an unwanted person out of the country कोई unwanted person को out of the country भेजते हैं उसको बोलते हैं deport यानि इसका अंतर C यानि expel from a country किसी को country से निकाल देना उसको बोलते हैं deport ओके, B option देख लिजिए ostracize ostracize बसे निकाल देना जो वर्दस्ती, suppose that आप किसी कमीटी में है, आपको निकाल दिया बीना आप से संपर्क किये, बीना पूछे आपको निकाल दिया exclude मतलब निकाल देना लेकिन आप से हो सकता है संपर्क करके मतलब normal बे में निकालना, आप से पूछ करके कि मैं आपका नाम निकाल रहा हूँ, that is called exclude but ostracize कर देना मतलब बिना आपके सहमत्य के निकाल देना that is called ostracize okay ostracize to exclude from a group or society okay expatriate expatriate means to renounce the rights and abilities sorry liabilities मतलब दाइत responsibility liabilities of citizenship where one is born and become a citizen of another country मतलब एक जगह से त्याग देना rights किसी country का दूसरे country के citizenship ले लेना यार बन जाना उसको क्या बोलने expatriate expatriation होता है इसी से मतलब deport और expatriate deport में जवर्दस्ति उसको निकाल देता है बिना लेकिन expatriate में क्या होता है त्याग करता है एक जगह से और दूसरे जगह का citizenship बन जाता है ठीक है ostracize फिर से एक बार देख लिजिए expatriate और deport deport मतलब जवर्दस्ति किसी को निकाल देना expatriate मतलब जहां पर पैदा हुआ आदमी वहां का सब कुछ त्याग कर citizenship बगरा दूसरे country का citizen बज़ दाना that is called expatriate expatriation होता है किसी का voluntarily giving up throne by king in favor of his son voluntarily मतलब इच्छा से अपने throne मतलब गदी गदी को त्यागता है अब किस के favor में अपने son के favor मतलब son को देता है उसको क्या बोलते है अब्डिकेशन अब्डिकेट मतलब सुच्छा से त्याग देना अब्डिकेशन ओके याणि answer A हो गिया फिर देख लिजी बी ओप्शन रेज्रेक्शन रेज्रेक्शन मिस् रिवाइवल फॉम इनक्टिविटी मतलब दम सूस्त पढ़ चुका उसको फिर से जगा देना जै इट सेक पाध्ग्रहन पदग्रहन उके खेशन अकन से सनॅ ठ recommends भी अने मिंच्र मतलब स्प्राइभम लोकिश्चर मतलब सत्या हो ara मोना उसको एक पद दिदेना ठीक है छुन यह कृत को एक शीर सबह रिनांज के लिखिविं Okay, keep watching, keep learning, these all are related to competitive examinations, okay, keep revising.